नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so आप सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो चलिए एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आप लोगों के सामने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर, जिसका नाम है क्या, condition for maximum work done in Brayton cycle. और इसको आप एक और that means topic बोल सकते हो, like expression for optimum pressure ratio in Brayton cycle. तो ये that means जो आज हम एक्सप्रेशन मैं आप लोगों को करवाऊंगा, it is very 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 important regarding to the Brayton cycle. Brayton cycle अगर पढ़ रहे हो, आपको ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो का एक्सप्रेशन नहीं आता है तो that means आपको कुछ नहीं आता है, क्योंकि बेटा इंटरकूलिंग, रीहीटिंग, रीजनरेशन आप कुछ भी कर लीजिए, that means सब में आप लोगों को ये जरूरत पड़ेगा ही पड़ेगा। और यहां से अगर आप सेमेस्टर एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है, बेस्ट है आप लोगों के लिए, पूरा एक्सप्रेशन आप लोगों को मैं बताऊंगा। दूसरा, अगर हम बात कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी अगर हम कर रहे हैं, तो मैं कहना चाहता हूं बेटा 3 से 4 क्वेश्चन आपके इस एक्सप्रेशन से बन जाएंगे। और every year the examiner has asked the question, हमेशा हम देख सकते हैं। मैं आपसे यही बोलना चाहूंगा, it is very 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 important video. अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। तो दो नामों से जान सकते हैं, सेम टॉपिक होगा, condition for the maximum work done in Brayton cycle, और दूसरा हम लोग कह देंगे कि that mean there is expression for the optimum pressure ratio. ये स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक ओवरव्यू देना चाहूंगा ब्रेटन साइकिल का, सो that जो भी हमने ब्रेटन साइकिल के बारे में पढ़ा है वो हमारे लिए थोड़ा सा रिकॉल हो जाए और चीजें समझने में हमको आसानी हो जाए। वीडियो जितना शॉर्ट होगा उतना that means मैं बनाने की कोशिश करूंगा। और ऑब्वियसली बात है, जल्दबाजी में कंटेंट छुटे वो भी आप लोग भी समझते हैं, इंजीनियर हो आप लोग, वो हम लोग चीज नहीं करेंगे, राइट। चलिए, तो यहां से हम लोग मेनली स्टार्ट कर लेते हैं अपना that means part, जिसको हम बोलते हैं क्या, ब्रेटन साइकिल। तो हम लोग ब्रेटन साइकिल की अगर बात करें तो मैं ब्रेटन साइकिल की थर्मल Efficiency अगर मैं निकालता हूं तो बेटा ये उसका एक्सप्रेशन होता है, this is the thermal efficiency of the Brayton cycle. It is 1 minus 1 की power RP gamma minus 1 over gamma. तो हम लोग क्या कहेंगे sir, RP is what? बोलो sir RP is the pressure ratio. Unnecessary कुछ भी आपसे डिस्कस नहीं करूंगा, जो मुझे यूज होगा वही डिस्कस करूंगा। गामा जो है it is the specific heat ratio, इसको आप एडियाबैटिक इंडेक्स भी बोलते हैं। एक बात। दूसरी बात, जैसे ही हम लोगों को एक्सप्रेशन पता चलता है तो हम लोगों को ये भी पता चलता है कि सर अगर मैं आरपी की वैल्यू 1 रखता हूं, अगर मैं आरपी की वैल्यू 1 रखता हूं तो मेरी Efficiency ब्रेटन साइकिल की कितनी आती है? बोला सर 0 Efficiency आती है। और बोला गुरुदेव मैं अगर आरपी को इंक्रीज करता हूं तो that means efficiency Brayton cycle की क्या करती है? इंक्रीज करती है, right. If we increasing the pressure ratio in Brayton cycle then efficiency will increases. ये साफ साफ आपके एक्सप्रेशन से दिखाई दे रहा है और आपके टीचर ने आपको बताया होगा और आपको पता होगा। मैं सिंपली that means ये डिस्कस करूंगा एक चीज। इसके बाद आप लोगों को एक चीज ये हम लोगों ने डिस्कस करी होगी, आप लोगों ने देखा हो, अगर नहीं देखा हो तो ब्रेटन साइकिल पावर प्लांट अपना प्लेलिस्ट में बना हुआ है, पावर प्लांट में आप जाके देख सकते हैं, ईच एंड एवरीथिंग वहां हम लोगों ने डिस्कस किया है, ठीक है। ये टेबल भी आप लोगों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट मैंने आप लोगों को बताई थी क्योंकि this is very important, यहीं से आप लोगों को चीजें पता चलती हैं। तो क्या था, अगर बेटा मैं प्रेशर रेशियो 1 रखता हूं तो जो Efficiency मुझे ब्रेटन साइकिल के मिलेगी वो क्या मिलेगी भैया? वो बोला सर 0 Efficiency होगी, गॉट it, right. और Work Done क्या मिलेगा अगर प्रेशर रेशियो 1 रखते हैं तो Work Done भी बोला गुरुदेव मुझे कितना मिलेगा? 0 मिलेगा, राइट। अच्छा, if we increase, जैसा भी आपने पीछे देखा कि सर अगर मैं आरपी बढ़ाता हूं, अगर मैं प्रेशर रेशियो बढ़ाता हूं तो मेरी Efficiency इंक्रीज करती है। तो कोई बच्चा कहता कि सर अगर प्रेशर रेशियो बढ़ाने से अगर Efficiency इंक्रीज होती है तो आप एक काम क्यों नहीं करते, प्रेशर रेशियो को मैक्सिमम कर दीजिए तो Efficiency हमको मैक्सिमम मिल जाएगी। मैंने बोला बिल्कुल। तो वही चीज हम लोगों ने करी यहां पर कि हमने प्रेशर रेशियो को मैक्सिमम किया, प्रेशर रेशियो को हमने मैक्सिमम एक बार पुट करके रखा तो हमने देखा कि सर जो Efficiency है वो तो मुझे मैक्सिमम मिल गई, but what about work done या वर्क आउटपुट अगर मैं बोलूं तो वर्क आउटपुट मुझे क्या मिलता है? जीरो मिलता है। तो that means it is a good और बैड? बोला सर it is bad. तो Work Done भी हमको कुछ मिलना चाहिए, तो that means work done मिलना चाहिए। इसका मतलब लोग कह सकते हैं we can not achieve the, that means ना मेरा ये एक अच्छा पार्ट है कि मैं Efficiency प्रेशर रेशियो 1 नहीं रखूंगा, ना ही मैं मैक्सिमम कर सकता। तो मुझे क्या करना है, इन बिटवीन इसके कुछ रखूं सो that मुझे एक अच्छी खासी Efficiency मिल जाए और मुझे Work Done भी मिल जाए, राइट। बोला सर हाँ। तो इन्हीं दोनों के हिसाब से हम लोगों ने क्या किया, एक डायग्राम बनाया जो आपके सामने मैं दिखा रहा हूं। हमने ऊपर वाला डायग्राम बन रहा है बेटा, इस एक्सिस पर जो है वर्टिकल एक्सिस है, इस पर मैंने बोला Efficiency, नीचे वाले एक्सिस पर हॉरिजॉन्टल जो एक्सिस है उसमें है प्रेशर रेशियो। तो हम लोग देख रहे हैं Efficiency अगर आरपी 1 है तो Efficiency 0 और मैक्सिमम है तो मैंने बोला it is the maximum ही। जैसे जैसे प्रेशर रेशियो बढ़ाते जाते हो आपकी Efficiency क्या करती जाती है, इंक्रीज करती जाती है। दूसरा डायग्राम मैंने यहाँ पर बनाया बेटा, वर्टिकल एक्सिस पर है आपका Work Done और नीचे वाले एक्सिस पर है आपका प्रेशर रेशियो। तो मैंने बोला अगर Work Done, अगर प्रेशर रेशियो 1 है तो Work Done 0 और प्रेशर रेशियो मैक्सिमम है तो Work Done 0।
क्लियर है? बोला सर हाँ। तो अभी मैं बात कर रहा था कि सर ना तो मेरे लिए 1 अच्छा है ना ही मेरे लिए आरपी अच्छा है, इन बिटवीन अगर मैं कुछ रखता हूं तो मेरे लिए बेस्ट होगा। तो यहां पर आप लोगों को कुछ दिखाई दे रहा होगा अगर आप देख पा रहे हो तो। बोला गुरुदेव हाँ। अगर मैं Work Done की बात करता हूं तो बोला गुरुदेव Work Done एक प्रेशर रेशो मेरे पास इतना आ रहा है कि मुझे वहां पर क्या मिल रहा है, जो Work Done है ना गुरुदेव, जो Work Done है वो मुझे मैक्सिमम मिल रहा है। अगर मैं इसी डायग्राम में बात करूं सर एक पॉइंट ऐसा है जिसपे क्या है Work Done मुझे मैक्सिमम मिल रहा है। तो इस Work Done की अगर मैं बात करता हूं तो सर ये Work Done रेशियो अगर मैं इसको प्रेशर रेशियो की पर पुट करता हूं तो मुझे आप लोग साफ साफ देख रहे होंगे एक प्रेशर रेशियो ऐसा है जिस पर मुझे Work Done क्या मिल रहा है, क्या मिल रहा है? बोला sir that mean there is a maximum work done मिल रहा है। तो सर इस प्रेशर रेशियो को हम बोलते हैं ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो। इस प्रेशर रेशियो को हम क्या बोलते हैं? बोला sir this is the optimum pressure ratio. तो यही प्रेशर रेशियो मुझे निकालना है, यही प्रेशर रेशियो मुझे निकालना है जिससे मुझे क्या होगा, मुझे मैक्सिमम Work Done भी मिलेगा और मुझे एक अच्छी खासी Efficiency भी मिल जाएगी। तो अगर आप इसको आगे प्लॉट करते हैं, अगर मैं इसको यहां पर प्लॉट करता हूं तो मैं कहना चाहूंगा बेटा मैं ना तो 1 अचीव कर सकता था, ना तो मैं 1 अचीव कर रहा था, ना मेरे लिए 1 अच्छा था, ना मेरे लिए मैक्सिमम अच्छा था। तो मैं कहना चाहूंगा कि मुझे Efficiency भी अच्छी खासी मिल जाएगी इन बिटवीन 1। बोला हाँ। तो अब मेरा जो टास्क है वो टास्क ये होगा कि sir what should be the optimum pressure ratio, जो ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो है वो कितना है, या इसको कह सकते हैं कि मैक्सिमम Work Done के लिए मैक्सिमम प्रेशर रेशियो कितना होना चाहिए। तो ये चीज हम लोगों को देखनी है। तो होप सो आपको क्लियर हो गया होगा। बोले सर हाँ, ठीक है। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये सारी चीजें आप लोगों को अंडरस्टैंड हो गई हैं सो मैं आगे बढ़ सकूं। अब आप एक चीज देखिएगा, ये क्या है? बोला sir it is the temperature and entropy diagram. हमको पता है कि सर 1 to 2 compressor लगा है, 3 to 4 turbine लगा है। तो मैं कहना चाहूंगा गुरुदेव 1 to 2 जो है मेरा कंप्रेसर है, मेरा कंप्रेसर में एयर मेरा वर्किंग फ्लूइड है, तो एंट्री क्या हो रही है, एयर हम लोग क्या कर रहे हैं, air as a working fluid surrounding से उठा रहे हैं। तो मैं बोलना चाहूंगा कहीं ना कहीं सराउंडिंग का टेम्परेचर जो है वो सेम होगा। तो मैं बोल सकता हूं T1 minimum है, तो मैं बोल सकता हूं T1 हम लोग फिक्स मान लेते हैं। बोला सर बिल्कुल। और जो 3 और 4 है उसके बीच में लगा है टरबाइन। टरबाइन किसका बना होता है? टरबाइन होता है, रोटर होता है, रोटर पे ब्लेड लगी होती है, ब्लेड एक मेटल की बनी होती है। तो मैं कहता हूं मेटल की एक मैक्सिमम टेम्परेचर लिमिट होती होगी। बोले सर बिल्कुल। तो सर अगर हम इस टेम्परेचर से ज्यादा, जो एक मैक्सिमम टेम्परेचर लिमिट है उससे ज्यादा अगर हम हीट सप्लाई कर देते हैं तो वो जो ब्लेड है उसके मेल्ट होने के ज्यादा चांसेस होते हैं। और जब टरबाइन की ब्लेड ही मेल्ट हो गई तो that means उतना आपको वर्क मिल पाएगा।
बोले सर नहीं, that means वो तो खराब हो जाएगी, ठीक है। और दूसरा, बार बार हम लोगों को पता है कि आपको मैं बताऊं कि एक जो पावर प्लांट होता है वो that means जब बनाया जाता है तो उसकी that means जो लाइफ होती है वो 8 to 10 year के लिए लाइफ होती है। तो एक टर्बाइन आपने लगाया, 8 से 10 साल यूज नहीं करा, एक बार में खत्म कर दिया, तो क्या मतलब हो गई। तो हमको ये देखना है कि हम लोग क्या करते हैं कि जो मैक्सिमम मटेरियल और जो मिनिमम टेम्परेचर लिमिट जो है उनको फिक्स कर लेते हैं। जैसा आप लोगों को पता है ये 22 डिग्री सेल्सियस लेते हैं, that means ये कितने होते हैं, 1300 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, मैंने आपको बता रखा है। क्लियर है। अब हमारे पास बात हो जाती है कि सर ये जो T और 2 जो है वो क्या है, these are the variable temperature. तो हम क्या करेंगे, ये देखेंगे कि T2 और T4 जो है वो क्या होने चाहिए मैक्सिमम Work Done के लिए, सो that मुझे मैक्सिमम Work Done भी मिले और मुझे Efficiency भी मिले। क्लियर है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बेटा हम यहां पर अपना काम। तो हमने बोला कि सर अगर मैं बात करता हूं Work Done की, इसको हम चेंज कर लेते हैं सो that हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम बात कर रहे हैं बेटा Work Done की, तो Work Done अगर आप निकालते हैं, Work Done अगर आप निकालते हैं तो आपका Work Done क्या आएगा? बोले सर W turbine minus में व्हाट, बोले सर W compressor, right. अगर टरबाइन के Work Done को मैं लिखता हूं तो टरबाइन Work Done आपका क्या हो जाएगा? बोले sir it is H3 minus H4 minus H2 minus H1 in terms of enthalpy, right. अब हमको पता है कि sir air as a working fluid मैंने लिया है, तो मैं बोलना चाहता हूं एंथैल्पी क्या हो जाएगा, it is MCP dt। तो मैं इसको लिख सकता हूं that means what, बोला sir CP is T3 minus T4 minus T2 minus T1। बताइए लिख सकता हूं? बोला सर डेफिनेटली लिख सकते हैं, क्योंकि हम लोगों को पता है कि sir air is used as working fluid, ठीक है। और एयर एक आइडियल गैस है, एयर is working fluid, तो that means air अगर हम लोग कर रहे हैं तो हम लोगों को पता है कि sir air is an ideal gas, और जब आइडियल गैस है तो हम लोग कह देंगे कि जो एंथैल्पी होती है उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? बोले sir it is MCP dt। बोलिए हाँ या ना, बोलिए हाँ या ना। बोले सर डेफिनेटली हम लोग इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही मैंने इसमें इसको लिख दिया, क्लियर है। अब हम लोगों ने जब Efficiency का जब हम डेरिवेशन कर रहे थे, ब्रेटन साइकिल की Efficiency का जब आपने डेरिवेशन किया था, तो आप लोगों ने वहां पर एक बहुत अच्छी चीज that means चीज देखी थी क्या, कि बोले sir even is equals to odd. याद आया कुछ?
T2 is equals to T4 और is equals to T3 minus T1 या is equals to T1 minus में T3। E1 is equals to odd। ये क्या है, कंडीशन थी जो हम लोगों ने निकाली थी, याद कंडीशन नहीं कह सकते, ये हम लोगों ने कैलकुलेट किया था, ठीक है। नहीं याद है तो अभी भी देख लो, तो it is very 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 important, right. बोले सर हाँ। तो मैं यहां से क्या करता हूं बेटा, मुझे यहां पर पता है कि sir T2 T4 T3 T1 है, तो मैं यहां पर सीधा सीधा एक काम कर सकता हूं कि सर मैं यहां से T2 की वैल्यू निकाल लूं। बोले सर बिल्कुल, आप T2 sorry आप यहां से क्या करें T4 की वैल्यू निकाल लीजिए। अगर यहाँ पर आप T4 की वैल्यू निकालेंगे तो आपके पास आ जाएगा T1 T3 T1 by T3 divided by T2। कोई प्रॉब्लम किसी को? बोले सर कोई प्रॉब्लम मुझे यहां पर नहीं है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, इस इक्वेशन को अगर आप कहो मेरे बच्चे तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं। बोला सर कैसे, Cp T3 minus T4 plus sorry minus T2 plus में T1 लिख सकता हूं, लिख सकता हूं। बोला सर बिल्कुल नहीं है, ये माइनस है, माइनस अंदर गया तो that means ये माइनस हो गया प्लस हो गया। अब हमें पता है T4 की वैल्यू मैं वो पुट कर दूं, T4 की वैल्यू मैं ये पुट कर दूं। बोला सर बिल्कुल T4 की वैल्यू आप ये पुट कर दीजिए। तो मुझे यहां पर क्या मिल गया, बोला sir minus T1 T3 divided by T2 minus का T2 sorry minus का T2 and plus का T1। Hope so यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सिंपली मैंने सिर्फ वैल्यू वगैरह पुट करी है और मैंने कुछ नहीं किया है। गॉट it मेरे बच्चे? ठीक है, ये वैल्यू मैंने यहां पर पुट कर दी। Got it? बोले सर हाँ। अब हम पीछे देखकर आए हैं कि sir that mean there is a T maximum और T minimum, जो मैक्सिमम टेम्परेचर और मिनिमम टेम्परेचर जो है वो साइकिल के अंदर हम लोगों ने क्या कर दिया, बोला सर फिक्स्ड। ड्यू टू किसकी वजह से, ड्यू टू मेटलर्जिकल कंडीशन, ठीक है, due to the metallurgical condition हम लोगों ने ये क्या कर दिया, फिक्स कर दिया, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को एक चीज यहां पर बोलना चाहूंगा मेरे बच्चे, T3 and T2 is the fixed. हम ब्रेटन साइकिल ले रहे हैं, T2 और T3 हमारे लिए क्या है, फिक्स है।
ठीक है। सीपी जो है it is the specific heat at constant pressure. Working fluid आपका क्या है? बोला सर वर्किंग फ्लूइड मेरे पास यहां पर मेरा एयर है, वर्किंग फ्लूइड मेरा एयर है, सीपी है। तो मैं कहीं ना कहीं आपको कहना चाहूंगा कि एयर की जो सीपी है it is fixed. बोला सर हाँ, it is 1.004005 kilo joule per kg kelvin, every time इसी रहती है, ठीक है। अब हम बात करें T3 और T1 जो है, हमने क्या बोला, it is also fixed. Brayton cycle के लिए it is also fixed, clear है। अब मैं बोलना चाहता हूं आपके पास Work Done जो है वो इस फॉर्म में आ गया। जब इस फॉर्म में आया तो आप लोगों को यहां पर साफ साफ दिखाई दे रहा है T3, CP और T1 क्या है, सब फिक्स्ड है, कोई भी वेरिएबल नहीं है इनमें से। लेकिन एक चीज को छोड़कर यहां पर एक वेरिएबल है, क्या, T2। एक T2 जो है वो यहां पर क्या है, वेरिएबल है, जो मैंने आपको यहां पर दिखाया। भाई T1 और T3 ये फिक्स्ड हो गए, वेरिएबल क्या होगा, T2 और T4 variable होगा, क्योंकि T2 को आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं बोलना चाहूंगा मुझे क्या करना है, यहां पर मुझे मैक्सिमम Work Done चाहिए। तो मेरे पास क्या आ गया, एक वेरिएबल आ गया। और जब किसी चीज को हमें मैक्सिमम करना होता है, जब किसी चीज को मुझे मैक्सिमम करना होता है तो मैं क्या करता हूं, जो मेरे पास वेरिएबल होता है उसके रिस्पेक्ट अगर मैं डेरिवेटिव कर दूं और उसको इक्वल टू 0 पुट कर दूं तो मैं बोलना चाहूंगा मुझे वैल्यू मिल जाएगी। तो बोला सर डेफिनेटली मिल जाएगी। यहीं पर सेम चीज मैं यहां पर बेटा आप लोगों के सामने करने वाला हूं, वो क्या होगी, एज, यहां लिखूंगा as T1 and T3 fixed, ऐसे कहते हैं as T1 and T3 is fixed then the only variable is what, as T1 T3 is fixed, only variable क्या है T2। So हम लोग क्या करेंगे, so for maximum work done, derivative work done with respect to T2 and put is equals to what, 0, and put is equals to 0। आपको लिखना है, अगर सेमेस्टर के एग्जाम दे रहे हैं तो आपको ये चीजें लिखनी है, अदरवाइज that means आपको एग्जामिनर मार्क्स यहां नहीं देगा। तो लिखा as T1 T2 is fixed, sorry T1 T2 is fixed, so for maximum work done we derive work done with respect to T2 and put it is equals to 0। तो आप जो वेरिएबल है उसके रिस्पेक्ट आप क्या कर दो, उसका डेरिवेटिव कर दो और उसको इक्वल 0 पुट कर दो, ठीक है। अब अगर मैं डेरिवेटिव करता हूं तो आप देखते जाइए, आप देखते जाइए, हम पहले डेरिवेटिव करते हैं। सीपी का कोई डेरिवेटिव नहीं, T3 क्या आएगा 0 minus T1 by T3 0 0, T2 नीचे है तो यहां पर क्या हो जाएगा एक माइनस, उसके बाद एक और माइनस, उसके बाद क्या हो जाएगा T1 T3 divided by T2 square, T2 square. बोला सर राइट। अब माइनस T1 है तो मैं कह रहा हूँ T1 का T2 का क्या हो जाएगा T2, और यहां पर क्या हो जाएगा that mean 0 और is equal to the 0। ठीक है, तो ये क्या किया मैंने, इस वाले पार्ट का डेरिवेटिव कर दिया और इसको इक्वल टू 0 के मतलब पुट कर दिया। ठीक है, एक बार देख लो, सीपी का कोई नहीं हुआ, T3 का 0, 1 बाई T2 है, T2 का जगह माइनस उसका स्क्वायर T1 by T3 का T square minus 1 is equal to 0। अब इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको कुछ कुछ दिखाई दे रहा है, 0 का कोई मतलब नहीं, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये आपका नेगेटिव हो जाएगा। तो मैं कहना चाहूंगा आपके पास क्या बचेगा, T1 by T2 T2 square is equal to 0 बचेगा। आपके पास यहां पर क्या बचेगा, आपके पास यहां पर बचेगा, बोले सर इस T1 T3 divided by T2 square is equals to 1, यही बचेगा। बोले सर बिल्कुल यही बचेगा। तो यहां से मैं निकाल सकता हूं T2 is equals to what, under root T1 T3। बोलिए हां या ना, बोलिए हां या ना, राइट? बोला सर हां। तो ये मेरे पास क्या आ गया, T2 आ गया under root T1 by T3। ठीक है, T2 निकाल लिया। अब मैं बोलना चाहता हूं यही T2 की वैल्यू अगर मैं यहां पुट करता हूं, यही T2 की वैल्यू जब आप ये पुट करोगे तो T4 भी जो है वो क्या आएगा आपका, यही आएगा। तो यहां पर लिख सकते हैं कि sir for maximum work done T2 and T4 should be equal. मैंने वो आपको करके नहीं दिखाया, आप जब पुट करोगे ये T2 की वैल्यू यहां पुट करोगे तब T4 भी आपका क्या आ जाएगा, अंडर रूट T1 T3 आ जाएगा। तो मैं कहना चाहूंगा कि sir for maximum work done T2 T4 should be equal. T2 और T4 मेरे क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए, और ये किसके बराबर होने चाहिए, बोला sir it is under root of T1 और T3। ठीक है, इसको कई बुक्स में ऐसा भी लिखा है कि बोला sir it is under root of T maximum into what, T minimum. बोलो लिख सकता हूं? बोला सर डेफिनेटली लिख सकते हैं। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, फॉर मैक्सिमम Work Done हम कह सकते हैं बेटा कि that means in Brayton cycle for maximum work done हमारे पास क्या आना चाहिए, T2 T4 equal होना चाहिए, T2 T4 equal होना चाहिए, और वो किसके बराबर होना चाहिए, अंडर रूट ऑफ मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर के प्रोडक्ट के बराबर। गॉट it मेरे बच्चे, राइट। तो ये कंडीशन है जो आपको मिलेगी ब्रेटन साइकिल के अंदर, जो मैंने लिखा था ना, ये वाला जो लिखा है, तो आप सीधा सीधा कह सकते हैं कि जो लिखा कि सर कंडीशन, तो आप कह देंगे कंडीशन क्या आ जाएगी, T2 T4 should be equal and it is equals to the geometric mean of under root of product of maximum and the minimum temperature जो भी है। गॉट it मेरे बच्चे, गॉट it? बोले सर हाँ। अब सर जब हमने ये निकाल लिया तो सर ठीक है आपने T2 हमें बता दिया। अब बोला sir what should be the maximum work done, जो मैक्सिमम Work Done है वो कितना होगा। कोई बात नहीं, पुट कर लीजिए।
पुट कर लीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम हम लोगों को नहीं है। बोला गुरुदेव हम पुट करके बता देंगे आपको कि जो मैक्सिमम Work Done जो आएगा वो मेरा क्या आएगा, मैं अभी बताता हूं आपको। तो यहां पर अगर आप मैक्सिमम Work Done लिखेंगे तो अभी आप देख रहे थे क्या, CP यही था मेरा T3 minus T4 minus T2 plus T1, यही था। बोला हाँ। अब हमको पता है T4 और T2 दोनों इक्वल हैं, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं। बोला सर कैसे, CP T3 minus 2T2 plus T1, बोलिए लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं। Then again अगर मैं लिखता हूं CP T3 minus 2, क्या पुट कर सकता हूं? बोला sir it is a under root T1 T3 plus में मेरे पास क्या आ गया? बोला सर it is T1। बोलिए, बोले सर हाँ। अब मेरे पास क्या CP into T3 minus 2 under root T1 T3 plus में T1। अब ऑब्वियसली बात है इसको मैं सॉल्व करूंगा थोड़ा सा प्रोसेस लेंदी हो जाएगा, तो मैं सीधा ही इसका रिजल्ट लिख लेता हूं क्या कि सर that means what, बोला सर जो मैक्सिमम Work Done है आफ्टर कैलकुलेटिंग आप इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा क्या, बोला sir it is under root T3 minus under root T1 का स्क्वायर, राइट। तो ये वो मैक्सिमम Work Done है जो आप लोगों को ब्रेटन साइकिल से मिलेगा, जो मैंने आपको यहां पर दिखाया, ठीक है। तो हमको मैक्सिमम Work Done जो है भाई, Work Done हमको मिल रहा था, लेकिन कितना मैक्सिमम Work Done मिलेगा तो कैसे निकालेंगे, कैलकुलेशन अगर करनी हो मैक्सिमम Work Done की, तो बोले गुरुदेव हमारे पास मैक्सिमम टेम्परेचर मिलेगा साइकिल का, बिल्कुल मिलेगा। मिनिमम टेम्परेचर मिलेगा साइकिल का, बिल्कुल मिलेगा। सीपी की वैल्यू हमको एयर की पता है, बिल्कुल पता है। यहाँ वैल्यू पुट कर दूंगा मैं मैक्सिमम Work Done निकाल सकता हूँ आसानी से, मैं मैक्सिमम Work Done निकाल सकता हूँ बेटा आसानी से, बोलिए हाँ या ना? बोला सर डेफिनेटली हम मैक्सिमम Work Done निकाल सकते हैं, क्लियर है। अब बोला सर टास्क हमारे पास ये आता है, ठीक है, आपने ये टास्क तो पूरा किया कि हमको मैक्सिमम Work Done मिल गया, मैक्सिमम Work Done मिल गया, then sir what about the optimum pressure ratio, ये कौन सा प्रेशर रेशियो लेंगे, वो कौन सा प्रेशर रेशियो होगा जिसमें मुझे ये मैक्सिमम Work Done मिलेगा, राइट? बिल्कुल ठीक कह रहे हो। तो हम लोग क्या करते हैं, अब हम प्रेशर रेशियो निकालते हैं। तो सबसे पहले अगर आप लोगों को सिंपली मैं चीजें थोड़ा सा आपको बताना चीजें अगर मैं आप लोगों को बताना चाहूं तो आप लोगों को याद होगा कुछ कि सर आरपी जो है, आरपी अगर आप प्रेशर रेशियो निकालते हैं, आरपी is what? बोले sir RP is my pressure ratio. तो आपने जब प्रेशर रेशियो निकाला होगा तो आपने कैसे निकाला होगा? बोला सर हमने निकाला था T2 by T1 is equals to what? P2 by P1 की power gamma minus 1 over gamma. ये P2 by P1 मेरा क्या है? Pressure ratio, right. अब अगर मुझे ये RP निकालना है तो मैं इसको इधर ले आऊं, जब इसको इधर लाऊंगा, तो ये वाली चीज क्या हो जाएगी, ये वाली चीज क्या हो जाएगी, ये वाली चीज आ जाएगी गामा ओवर गामा माइनस 1। बोलिए हाँ या ना, बोलिए हाँ या ना। बोले सर डेफिनेटली मेरा ये हो जाएगा। तो जो प्रेशर रेशियो मेरा आ रहा था वो आ रहा था T2 by T1 की power gamma over gamma minus 1। Clear है? तो ये एक सिंपल प्रेशर रेशियो था जो आपने निकाला था। बट यहां पर अब बात क्या हो रही है? बोले सर यहां पर बात है कि ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो आपको निकालना है। आपको क्या निकालना है? बोले सर हमको निकालना है ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो, हमको निकालना है ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो। तो अब सी बात है, ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो पे आपको Work Done क्या मिल रहा है? मैक्सिमम Work Done मिल रहा है। और मैक्सिमम Work Done के लिए T2 क्या है? T2 equals to under root T3। तो यहां पर T2 आ रहा है आपका, यहां पर T2 आ रहा है, बोल बिल्कुल। तो मुझे करना पड़ेगा उसको चेंज, मुझे उसको चेंज करना पड़ेगा। बोला सर बिल्कुल चेंज करना पड़ेगा। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, T2 की वैल्यू पुट करूंगा T1 into T3 divided by what? बोला सर T1, और ये मेरा क्या हो गया ब्रैकेट बंद। तो यहां से मेरे पास आया gamma over gamma minus 1। Got it? यही होगा भाई। हमको पता है कि sir for maximum work done मुझे ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो निकालना है। सिंपल प्रेशर रेशियो था T2 by T1 is equals to this. अब मुझे पता है कि फॉर मैक्सिमम Work Done यानी ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो हमें मैक्सिमम Work Done मिल रहा है, तो फिर उसके लिए T2 क्या होगा? बोले sir it is under root of T1 T3, क्योंकि आप पीछे लिख के आए, यहां पर आपको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, आप पीछे यहां पर लिख के आ चुके हो। तो मैंने पुट कर दिया। जब आप इसको सॉल्व करेंगे, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास निकल के आएगा क्या कि बोले sir it is under root of T3 divided by T1, T3 divided by T1, T3 divided by T1। ठीक है, तो मैंने कुछ इन दोनों को सॉल्व करेंगे जब, तो यहां पर ये आपका क्या आ गया, simply gamma over gamma minus 1। मैंने कुछ नहीं किया, उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया। क्लियर है? अब एक तो आप इस तरीके से लिख सकते हो, इसी को आप बेटा इस तरीके से भी कई बुक्स में लिखा होगा। कैसे? यहां लिखा होता है, बोले sir it is T maximum over T minimum, T Maximum over T minimum. यहां आ गया आपका गामा, यहां आ गया आपका 2, यहां आपका क्या आ गया 2, और ये आपका हो जाएगा गामा ओवर 1 10। ठीक है, बोलो लिख सकता हूं, बोलो लिख सकता हूं, बोलो लिख सकता हूं? बोला सर डेफिनेटली लिख सकते हैं। तो यहां पर साफ साफ हम लोगों को आ गया, यहां पर साफ साफ हम लोगों को दिख गया कि सर जो ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो होगा, ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो होगा वो हमें कितना मिलेगा? बोला सर वो ये मिलेगा। तो ये हमारे पास क्या हो जाती है कि sir what should be the optimum pressure ratio. तो आप कहेंगे it is under root of T1 by T3 by T1 की पावर 10, या हम कह सकते हैं T maximum by T minimum gamma over 2 into 10 minus 10। तो it is very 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 important. जितने भी ये छोटे छोटे से टॉपिक मैं आप लोगों को बता रहा हूं, these are very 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 important competitive exam के लिए भी और सेमेस्टर एग्जाम के लिए भी। सेमेस्टर एग्जाम में अगर आपका आता है तो डिट्टो आप ऐसे लिख के आ सकते हैं। चलें आगे, चलिए अब हम लोग चलते हैं। बोला सर ठीक है, आपने डायग्राम के हिसाब से हमको ये सारी चीजें बता दी, आपने डायग्राम के हिसाब से हमने सारी चीजें बता दी आपने कि सर हाँ मुझे एक ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो मुझे मिल गया, मैं कैसे निकाल सकता हूँ वो मुझे पता है, मुझे मैक्सिमम Work Done भी मिल गया, मैं कैसे निकाल सकता हूँ, मैं कर गया। लेकिन सर एक छोटा सा मेरा एक डाउट था, ये मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ कि सर जब इतना सब कुछ हमने कर लिया है तो बोला सर एक ऑप्टिमम जो Efficiency है वो भी अगर मुझसे एग्जामिनर पूछ ले तो वो मैं कैसे निकालूंगा, वो मैं कैसे निकालूंगा। वेरी सिंपल है बेटा, एक ऑप्टिमम Efficiency अगर आपको निकालने के लिए आए, कई बार जैसे ऑब्वियसली बात है बेटा, अभी क्या हो रहा है कि भाई कंपटीशन का थोड़ा जमाना ज्यादा है, तो कंपटीशन का जमाना है तो ये तो regularly that means Brayton cycle से अगर क्वेश्चन आता है तो ये तो रेगुलरली that means पूछे जा रहे हैं, लेकिन ये छोटे छोटे हैं कि बच्चा छोड़ के जाता है कि what should be the optimum efficiency, तो वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं कि अगर ऑप्टिमम Efficiency हमको निकालनी है तो वो हम कैसे निकालेंगे। कोई बात नहीं, ठीक है, सिंपली एक बार वहीं चलें, वहीं से दिखा दूं मैं आपको, यहां से हो जाएगा, चलो यहां से देखते हैं, आ जाओ। ठीक है, ये आपके पास Efficiency का एक्सप्रेशन था, ठीक है, ये आपके पास Efficiency, इसको रब कर दूं, बोला हाँ सर इसको रब कर दीजिए, चलो इसको रब कर देते हैं, उसके बाद थोड़ा सा आसान हो जाए क्योंकि बाकी चीजें आप पढ़ चुके हैं तो कोई इतना बड़ी बात नहीं है। ठीक है, this is the thermal efficiency of simple Brayton cycle. इसको आप कह सकते हैं कि that means what, simple Brayton cycle, right. ठीक है, अब बोला गुरुदेव मुझे ये जो Efficiency है वो ऑप्टिमम Efficiency हम लोगों को चाहिए। तो यहां पर सीधी सीधी बात यह आ जाती है कि सर अगर ये Efficiency Brayton cycle की Efficiency ऑप्टिमम चाहिए, Brayton cycle की ऑप्टिमम Efficiency चाहिए, तो मुझे बताओ ऑप्टिमम Efficiency आपको कहां पर मिलेगी?
ऑप्टिमम Efficiency आपको कहां पर मिलेगी? बोला सर जब प्रेशर रेशियो ऑप्टिमम होगा। ऑप्टिमम Efficiency आपको कहां पर मिलेगी? जब सर प्रेशर रेशियो ऑप्टिमम होगा। तो यहां पर आप लिख सकते हैं कि सर आरपी, भाई प्रेशर रेशियो यहां पर ये आ रहा है, pressure ratio opt, pressure ratio opt, और फिर आप ये लगा दीजिए, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा gamma minus 1 over gamma. Clear है भाई? Efficiency मैक्सिमम चाहिए तो मैक्सिमम प्रेशर रेशियो रख दो, तो यहां पर मैक्सिमम Efficiency आ जाएगी। अगर यहां पर प्रेशर रेशियो 1 रखोगे तो Efficiency 0 हो जाएगी, ऐसा ही है। तो अगर सर ऑप्टिमम Efficiency चाहिए तो जो प्रेशर रेशियो वो ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो यहां पर रखो। हाँ बोला हाँ, बस पुट कर दीजिए। अब आपको पता है ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो की वैल्यू क्या है भैया, ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो की वैल्यू अभी आप देख कर आए हो क्या है, बोला गुरुदेव it is what under root of T1 T3 by T1 की power gamma over gamma minus 1, यही है। पुट कर देंगे, पुट कर देंगे, कुछ नहीं है पुट कर देंगे। आ जाओ पुट करो, पुट करो 1। देखना यहां पर बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं, 1 1, अभी तक कुछ नहीं करा गुरुदेव। अब पहले वैल्यू पुट करो आरपी ऑप्टिमम की। आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू है मेरे पास, आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू है मेरे पास क्या, बोला sir it is under root of T3 by T1, T3 by T1 क्या है, बोला sir gamma over gamma minus 1, right, ठीक है। ये अब बच्चे कहते हैं कि सर यहां पर गामा माइनस 1 और गामा है, आपने गामा ओवर गामा माइनस 1 कैसे पुट कर दिया? भैया मैंने अभी आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू रखी है, मैंने ये वैल्यू अभी रखी नहीं है। मैंने आपको क्या कहा, आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू देखो, आप दोबारा देखो, कोई बात नहीं, थोड़ा सा समय लग रहा है, कोई बात नहीं। आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू क्या है, आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू आपका क्या है, अंडर रूट ऑफ ये आई है ना आरपी ऑप्टिमम। आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू क्या है, under root of T3 by T1 gamma over gamma minus 1। मैंने वहां पर सिर्फ अभी आरपी ऑप्टिमम की वैल्यू पुट करी है और मैंने कुछ नहीं करा, कर दिया। अब आपको वो भी लिखना है, अब आपको वो भी लिखना पड़ेगा। तो हम लोग लिखेंगे यहां पे, तो हम लिखेंगे क्या, बोले sir gamma minus 1 over gamma. Got it मेरे बच्चे, गॉट it? बोले सर हाँ। अब आपको दिख रहा है कुछ? बोले सर ये एक दूसरे को खा जाएगा। जब ये एक दूसरे को खा जाएगा तो हम लोग क्या कह देंगे, ये एक दूसरे को खा जाएगा तो हम लोग हमारे पास जो ऑप्टिमम Efficiency है, हमारे पास जो ऑप्टिमम Efficiency है वो कितनी आ जाएगी, बोले sir it is 1 minus under root of T1 by T3।
बोलिए, बोलो सर भाई ये T3 by T1 था, ऊपर ले जाओ, ये आ जाएगा under root T1 by T3। और T1 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, मिनिमम टेम्परेचर, T3 को हम क्या लिख सकते हैं, मैक्सिमम टेम्परेचर। तो हम लोगों ने यहाँ पर सारी चीजें बेसिकली बेटा देख ली। आपको मैंने ऑप्टिमम Efficiency मैंने आपका एक्सप्रेशन दिखा दिया। अगर मेरे पास मिनिमम और मैक्सिमम टेम्परेचर है तो मैं यहाँ पर ऑप्टिमम Efficiency निकाल सकता हूँ। दूसरा मैंने आपको यहाँ पर क्या दिखाया, मैंने ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो आपको दिखा दिया, जो मेरे पास क्या आएगा अंडर रूट T3 by T1 की पावर this, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं T maximum by T minimum gamma over 2 gamma minus 1। हमने मैक्सिमम Work Done कैसे कैलकुलेट करेंगे हमने वो भी देखा कि मैक्सिमम Work Done आपका क्या हो जाएगा, it is CP is under root T3 minus under root T1 की पावर स्क्वायर। ये ध्यान रखिएगा, बच्चे कई बार स्क्वायर भूल जाते हैं, तो स्क्वायर हमको याद रखना है, under root T3 minus under root T1 की पावर स्क्वायर। क्लियर है। एक चीज और हमने देखी यहां पर आपको दिखाऊं मैं, वो हम लोगों ने क्या देखा, वो हम लोगों ने देखा कि sir for the maximum work done जो T2 और T4 जो है वो वेरिएबल थे, क्योंकि यहां पर डायग्राम मैंने आपको दिखा दिया। यहां पर मैंने दिखाया कि sir due to the meteorological condition T1 जो मिनिमम और maximum temperature of the cycle है वो हम लोग क्या कर लेते हैं, फिक्स कर लेते हैं। ठीक है, तो वो हम लोग क्या करते हैं, फिक्स करके चलते हैं। तो वेरिएबल आपके पास क्या आ गया, T2 और T4 हो गया। तो अगर आपको मैक्सिमम Work Done चाहिए ब्रेटन साइकिल से, आपकी एक इच्छा है कि मैं मैक्सिमम Work Done वहां से लूं, आपकी एक इच्छा है कि मुझे मैक्सिमम Work Done वहां से मिले, तो that means आपका क्या होना चाहिए, T2 और T4 should be equal, T2 T4 equal होने चाहिए, और वो किसके बराबर होने चाहिए, under root of T1 into T3, यानी product of minimum and maximum temperature. यहां पर यह भी लिख सकते हैं it is the for the maximum work done, it is what, बोले sir it is geometric, it is the geometric form of geometric, that means it is the geometric mean, it is the geometric mean of product of maximum and minimum temperature, right? ठीक है, तो ये क्या है, it is not. तो ये भी कई बुक्स में पूछा गया है कि क्या होना चाहिए, तो ऐसे भी पूछ लेता है, अंडर रूट तो पूछ रहा है, ऐसे पूछा ज्योमेट्रिक मीन, आपको आप जानते हो अर्थमेटिक मीन, हार्मोनिक मीन और ज्योमेट्रिक। तो ये क्या है, ज्योमेट्रिक। अर्थमेटिक एएम किसको बोलते हैं आप, मैथ्स में निकालते हैं ना, बोले सर T1 plus में T2 by 2, ये अर्थमेटिक मीन हो जाएगा, राइट। तो ये क्या होता है, it is the geometric mean. Got it मेरे बच्चे, राइट। तो होप सो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। सारी चीजें जैसा मैंने आपको बोला, कंडीशन भी मैंने आप लोगों को बता दी और ऑप्टिमम प्रेशर रेशियो भी मैंने आप लोगों को बता दिया। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, जितने भी ये मैंने आप लोगों को that mean जो बॉक्स के अंदर किए हैं, these are objective question जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और बाकी सेमेस्टर वालों के लिए तो that means ditto जैसे मैंने लिखा है वैसे लिख के आइए, आपका एक नंबर यहां से नहीं कटेगा। तो आज के लिए मैं इतना ही रखता हूं, मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, नमस्कार।